मिंटू, एक नन्ही बिल्ली का बच्चा, दुनिया को गोल गोल आंखों से देखता था। उसकी दुनिया तकिया के नीचे से शुरू होकर खिड़की से बाहर झांकते हुए ही खत्म होती थी। हर दिन वह सूरज की किरणों का पीछा करता, धूल के गुब्बारों को बांधता और पत्तियों के सरसराहट में गीत सुनता। एक दिन मिंटू ने अपने बड़े भाई बुब्बू को देखकर हिम्मत जुटाई। बुब्बू बेधड़क घर में घूमता, फरनी पर छलांग लगाता और पूंछ को हवा में लहराता था। मिंटू ने भी ऐसा करने की कोशिश की, लेकिन उसके छोटे पंजे अक्सर फिसल जाते और वह थपथपाता हुआ नीचे गिर पड़ता। लेकिन मिंटू हार नहीं मानता था। हर गिरने के बाद वह फिर खड़ा होता, अपनी आंखों में चमक लिए। धीरे धीरे उसके पंजे मजबूत हुए, चाल हुई और छलांग ऊंची होने लगी। वह अब कुर्सियों पर चढ़ सकता था, दरवाजे के नीचे से गुजर सकता था और बुब्बू के पीछे दौड़ लगा सकता था। एक शाम घर में अचानक आवाज हुई। मिंटू डर से सहम गया, लेकिन बुब्बू बहादुरी से आगे बढ़ा। उसने देखा कि एक छोटा पक्षी घबराया हुआ कमरे में फड़फड़ा रहा था। बुब्बू ने धीरे धीरे पक्षी को पकड़कर खिड़की के बाहर छोड़ दिया। उस रात मिंटू को अपने बड़े भाई पर गर्व हुआ। उसने सीखा कि नन्हे होने का मतलब कमजोर होना नहीं है। बहादुरी और लगन से हर कोई बड़ा कारनामे कर सकता है। और मिंटू बहादुर बुब्बू के साथ अपने छोटे पंजे और बड़े दिल से अपनी खुद की रोमांचक बिल्ली दुनिया का पता लगाने को तैयार था। सूर्यदेव की सुनहरी किरणें समुद्र की लहरों से खेलती हुई जब राहुल अपने पिताजी के साथ समुद्र तट पर पहुंचा, उसकी आंखें चौड़ी हो गई। रेत का सफेद चादर, लहरों का संगीत और नमकीन हवा से भरा यह नया संसार उसे जादुई लगा। वह दौड़कर समुद्र के किनारे पहुंचा, ठंडी लहरों को छूता और उनके पीछे भागता। कभी वह रेत में महल बनाता तो कभी रेत के पहाड़ियों से फिसलता। हवा में उड़ते हुए पक्षियों को देखता, उनके साथ बातें करने की कोशिश करता। पिताजी ने उसके हाथों में सीपियां थमाईं, जिनमें लहरों का गीत गूंज रहा था। राहुल ने उन्हें कानों से लगाया, समुद्र की कहानियां सुनता हुआ। उन्होंने मछुआरों की नावों को चलते देखा, उनके जाल में फंसे हुए चमचमाते मछलियों को निहारा।
सूर्यास्त के समय समुद्र ने अपना रंग बदला। नारंगी, गुलाबी और बैंगनी रंगों में नहाया हुआ समुद्र एक खूबसूरत पेंटिंग की तरह दिखता था। राहुल ने इस जादुई दृश्य को आंखों में भर लिया, इसे अपनी यादों के सबसे खूबसूरत कोने में संजो लिया। वह जानता था, समुद्र सिर्फ पानी का एक विशाल तल नहीं था, बल्कि अनगिनत कहानियों का खजाना, रोमांच का स्रोत और प्रकृति का अद्भुत चमत्कार था। वह वादा किया कि वह लौटकर आएगा, समुद्र की नई कहानियां सुनने और उसके जादू में खो जाने के लिए। रवि को पीले फूलों का दीवाना था। उसकी छोटी सी दुनिया सरसों के खिलते खेतों, सूरजमुखियों के सुनहरे चेहरों और सुंदरबन के रजनीगंधा के जादुई खुशबू से महकती थी। एक दिन दादी ने उसे बताया कि जंगल के एक कोने में पीले फूलों का ऐसा तूफान खिलता है जो आंखों को चौंधिया देता है। रवि का दिल बेचैन हो गया। उसने दादी की कहानी को अपने दिल में संजोया और जंगल की ओर चल पड़ा। धूप छनकर पत्तियों से गिरती, जंगल का गीत हवा में तैरता और हर कदम उसे जादुई नज़ारों से मिलाता। एक पहाड़ी पार करने के बाद रवि रुक गया। उसके सामने एक घाटी फैली थी जो पीले फूलों से इतनी भर थी कि जमीन का रंग ही बदल गया था। कैमोमाइल, सूरजमुखी, कुमुद, अरहर अनगिनत फूलों का एक सुनहरा समुद्र हवा में मीठी खुशबू घोलता हुआ लहराता था। रवि घुटनों के बल बैठ गया, फूलों को छूता, उनके नर्म पंखों को सहलाता। उसे लगा जैसे वह एक सुनहरे सपने में खो गया है। भंवरों का गुंजार, पक्षियों का चहचहाट और तितलियों का नाच इस जादुई दृश्य को और भी खूबसूरत बनाते थे। उसने घंटों वहां बिताए, फूलों की कहानियां सुनता, उनकी खुशबू में खोता हुआ। उसने सीखा कि सुंदरता सिर्फ दिखने में नहीं होती, बल्कि खुशबू, स्पर्श और अनुभवों में भी छिपी होती है। रवि ने पीले फूलों के तूफान को अपने दिल में कैद कर लिया। वह जानता था कि भले ही वह इस जंगल से बाहर चला जाए, ये फूल हमेशा उसके साथ रहेंगे, उसे प्रकृति के जादू की याद दिलाते हुए।